आपको स्क्रीन नज़र आ रही होगी। सिंपली यहाँ पे VS Code में जाता हूँ मैं। VS Code के अंदर बहुत सारे लोग एक चीज़ को लेके बड़े परेशान हैं। वो क्या चीज़ है कि githubcopilot नहीं मिल रहा उन्हें। ऐसा ही है, githubcopilot क्या है और उन्हें क्यों नहीं मिल रहा। उसका एक तोड़ आपको दे देता हूँ। extensions में जाएं, extensions में जाने के बाद यहाँ पे लिखें काइट, ठीक है, काइट ऑटो कंप्लीट वाली एक्सटेंशन जिसके 3.6 मिलियन डाउनलोड्स हैं, उसे आप डाउनलोड कर लें, काइट ऑटो कंप्लीट वाली को। ये इंटेली कोड की तरह आपको कोड की सजेशन देने लग जाएगी। गिटहब कोपायलट्स की तरह ही है। कंपैरिजन अभी तक किसी ने किया नहीं है, ना मैंने किया, तो मैं ये नहीं कह सकता कि आपको अच्छे तरीके से ये आ, मतलब फैसिलिटेट करेगी, ठीक है। You have to check that. एक तो ये हो गया काइट ऑटो कंप्लीट, ठीक है। मैंने पूरी लिस्ट बनाई है आज आपको बताने के लिए कि कितनी कौन कौन सी आपको एक्सटेंशन ज़रूरी हैं, ठीक है। काइट होगी ऑटो कंप्लीट के लिए, और फिर आपने एक और एक्सटेंशन की होगी जिसका नाम है पाइथन, ठीक है। ये की है तो आपका पाइथन VS Code पे नहीं चलेगा। दूसरी एक्सटेंशन है पाइथन, पाइथन की होगी तो आपका पाइथन चलेगा, VS Code पे अदरवाइज नहीं चलेगा। और ये लग गया जी ban to enter in Zoom meeting, ठीक हो गया। देन एक और है पाइथन फॉर VS Code, ये ना भी करें, ये पाइथन कर लें, दैट्स इनफ। फिर पाइथन एक्सटेंशन पैक, तीसरी एक्सटेंशन। पाइथन एक्सटेंशन पैक के अंदर पाइथन ऑलरेडी होता है। फिर इंटेली कोड है, इंटेली कोड क्या करता है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको बताएगा यहाँ पे कि ये क्या करता है, ठीक है। बेसिकली आप कोई भी चीज़ लिखते हैं तो ये नीचे आपको सजेशन आने लग जाती हैं, ठीक है। तो इंटेली कोड क्या करता है, ये देखिए यहाँ पे कोई चीज़ लिखें तो नीचे आपको सजेशन आ रही होती है, आगे नहीं आ रही होती, नीचे को आ रही होती है व्यू के साथ। तो एक्सटेंशन पैक के अंदर ये इंटेली कोड है। जेंगो को भी रहने दें, निंजा को भी रहने दें, ऑटो डॉक स्ट्रिंग भी अभी रहने दें, क्योंकि ये बेसिकली जो सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हैं वो ज़्यादातर यूज़ करते हैं। डॉक स्ट्रिंग अभी रहने दें आप, इंशाल्लाह फ्यूचर में हम करेंगे। देन ये पाइथन आइडेंटेशन का लिए, आइडेंटेशन के लिए आइडेंट की एक ऐप है। इससे क्या होता है, आपको याद है हम जब टैब दबाते हैं ना तो आगे को चला जाता है कर्सर हमारा, ठीक है, फिर आगे चला जाता है, इसको आइडेंटेशन बोलते हैं। अगर यही आइडेंटेशन आपको कलर वाइज मिले ताकि आप परेशान ना हो कि ये आइडेंटेशन इसकी हमने आगे को की है, पीछे की है, स्पेस दी है नहीं दी, एरर्स को बचाने के लिए, तो उसके लिए ये वाली एक एक्सटेंशन और कर लें, पाइथन आइडेंट, ठीक है। देन पाइथन इन्वायरमेंट मैनेजमेंट, ठीक है। इससे क्या होता है बेसिकली, जब आप टर्मिनल पे जाते हैं, न्यू टर्मिनल मैं ऑन करता हूँ, यहाँ से कमांड प्रॉम्प्ट का करता हूँ, नहीं यहाँ से नहीं हो रहा एक्टिवेट। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास कोंडा के ई एन वी लिस्ट, कोंडा की इन्वायरमेंट लिस्ट है, ठीक है। जैसे कोंडा का हमने सॉफ्टवेयर पूरा चला के देखा था कोंडा का, उसके अंदर ये चार इन्वायरमेंट है। अगर मैं चाहूँ कि साइड पे मेरे पास ऐसे ही इन्वायरमेंट की पूरी लिस्ट शो हो रही है, उसके लिए आप पाइथन इन्वायरमेंट मैनेजर कर लें। करने के बाद आपको साइड पे शो हो जाएगी। किस तरीके से शो होगी, लुक हियर, ये एक पाइथन की ऐसे टैब आ जाएगी, उस पर क्लिक करके आपके पास जितने एनवायरनमेंट है, जितने वर्जन आपने किए हुए हैं, कोंडा का है, पाइथन का है, वो सारे के सारे आ जाएंगे लाइक दिस, ठीक है। अब इसके अंदर अगर आपने कोई एनवायरनमेंट क्रिएट करके यहाँ पे कोंडा एक्टिवेट किया हुआ है तो आपके पास लिस्ट आ जाएगी, अदरवाइज नहीं आएगी, ठीक है। तो ये मेरे पास कोंडा के जो एनवायरनमेंट है वो आ गए, ग्लोबल एनवायरनमेंट जितने हैं वो आ गए, ठीक है। तो कोंडा के जितने मैंने बनाए हैं ये मेरे पास आ जाते हैं इस तरीके से, सही हो गया। तो आपको कोंडा एनवायरनमेंट लिस्ट लिखने की जरूरत नहीं है, just download this extension called Python environment manager. Next extension पे चलते हैं। कुछ ज्यादा स्पीड तो नहीं पकड़ी मैंने? मेरी वीडियो चल रही है ना? एवरीथिंग इज फाइन, ठीक है। कुछ लोगों के अपने मसले होते हैं, वो भी कह रहे होते हैं आवाज़ नहीं आ रही, तो मैं परेशान हो जाता हूँ, मेरा माइक तो नहीं ना खराब हो गया। ठीक हो गया जी। नेक्स्ट एक्सटेंशन के बारे में बात करते हैं, ए ई आर पी एल, नहीं A R E P L, let me see the spelling, A R E P L, हाँ ये वाली। ये क्या करती है, आपको रियल टाइम ना पाइथन को व्यू करके बताती है कि पाइथन की फाइल आपका क्या कर रही है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक मैं फाइल बनाता हूँ नई वाली, ठीक है। इसको मैं डॉट पाई का नाम देता हूँ, test dot py, test dot py already exist, चलो फिर उसे खोल लेते हैं, ये पड़ी हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर ये मैं एक्सटेंशन करता हूँ, इसको मैं इंस्टॉल किया, installing installing installing, it will take few seconds, install होगी। तो अब चेक करते हैं कि ये हमारे पास चल रही है कि नहीं। यहाँ पे प्रिंट लिखना है, प्रिंट लिखने के बाद प्रिंट, इसके बाद यहाँ पे लिख देते हैं मैं हेलो वर्ल्ड क्यों लिखूं, सारे लिखते हैं। तो आपने यहाँ से सिंपली क्या करना है, आपके पास इवैल आ जाएगी, इवेल्युएशन, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट ए भी दबा सकते हैं और इसे भी दबा सकते हैं। तो चेक करें, ये आपको अगर कोई भी एरर है किसी भी किस्म की तो वो यहाँ पे शो कर देगा। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट, प्रिंट के बाद मैं लिखता हूँ Codanics, ठीक है, ये मैंने लिखा है, मैंने कुछ नहीं रन किया और यहाँ पे मेरे पास आउटपुट साथ ही रियल टाइम में आनी स्टार्ट हो जाएगी पाइथन की फाइल की। अगर यहाँ पे कोई मैं एरर करता हूँ ना, लुक, उसने बता दिया सिंटैक्स एरर है, क्या एरर है, ये वाली एरर है, इस पर क्लिक करो, पकड़ के इसने आपको सोल्यूशन बता देने हैं। जिन बंदों की एरर्स आ रही है ना, तो दिमाग खादा है उन्होंने Codanics फेसबुक ग्रुप दा, उनके लिए ये मैंने सोल्यूशन तोड़ निकाल के लाया, ठीक है। अगर अब अगर आपका एरर फिर आती है तो भाई तुम सो जाओ, आपका काम ही नहीं है कोडिंग, सिंपल सी रूल है। ये देखें, ये मैंने क्लिक किया बच्चों की तरह, वो नहीं करता था, क्या नाम है उसका यार, वो अफ्रीकन है ना, ऐसे करके हाथ करता है, ये पड़ी है, तो पता नहीं उसका क्या नाम। मेरा जूम पंगे कर रहा है, if, if you see any stuck in the screen I apologize for that. तो इस तरीके से आपको पूरी की पूरी चीजें आ जानी है। फिर सबसे पहला आपके पास ये देखें, स्टैक ओवरफ्लो का भी आपके पास आ रही हैं चीजें, तो इस, इनको पढ़ लें, दो मिनट लगाएं, जो आप दस मिनट वीडियो बनाने में लगाते हैं ना और फिर पोस्ट करते हैं Codanics के ग्रुप में, it's better you just click here and read that, ठीक है। सबसे पहले तो पहले इसने बता देना कि ये मिसिंग है, अच्छा ये मिसिंग है, लगा के देख लेते हैं, ये लें जी, ठीक हो गया, यहाँ पे आ गए। इस वजह से ये वाली एक्सटेंशन बड़ी ही कारआमद है, जिसका नाम है A R E P L for Python. इसको पाइथन इवैल्यूएशन भी बोलते हैं। अक्सर लोगों का अब ये क्वेश्चन है ना, सर जी वो विंडो नहीं ओपन हो रही ए ई रिपल की, तो उसके लिए भाई कंट्रोल शिफ्ट ए, ठीक है। देखें इतना कुछ बता रहा हूँ, फिर लोगों ने कहना मेरा तो काम ही नहीं कर रहा, तो ओपन करने के बाद दोबारा से आपने कोड पेस्ट करना है या लिखना है, ठीक है, पहले नहीं लिखना। देखें बच्चों वाले स्टेप भी आपको मैं बता रहा हूँ। नेक्स्ट, अगली, काफी लोगों की जुपिटर नोटबुक नहीं चलती यहाँ पे, तो यहाँ पे आपने जुपिटर लिखना है। जुपिटर लिखने के बाद ये पहली एक्सटेंशन आपने करनी है जुपिटर की, सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट वाली, ठीक है। ये एक्सटेंशन करने के बाद आपने अगली जुपिटर की की मैप, इसे भी कर लें। रीजन बिहाइंड दैट, ये आपको जुपिटर के नोटबुक जो ओरिजिनल है ना, जो एनाकोंडा के थ्रू चलती होती थी, आपको पता है गूगल क्रोम के ऊपर, उसका जितना की मैप है ना वो सारे के सारा यहाँ पे आ जाता है। मतलब ए दबाने से अगला सेल हो जाए, आई दबाने से इंसर्ट हो जाए, वो सारी चीजें। फिर जुपिटर नोटबुक रेंडरर भी इंस्टॉल कर रहे हैं, क्यों भला? ये आपको इस तरीके से जो डिफरेंट ग्राफ जिनके शो नहीं ना होते वो शो होने शुरू हो जाएंगे, ठीक है।
फिर इस तरीके से और भी एक्सटेंशन है, लेकिन मैं ज़्यादा की तरफ नहीं जाता, सिंपली यही बहुत है जुपिटर की। जुपिटर के बाद मार्क डाउन की आ जाते हैं। मार्क डाउन क्या चीज़ है, मैंने बहुत पचहत्तर मिनट की इस पर वीडियो बनाई है, उसे देख लीजिएगा आप, नहीं देखी नहीं तो आपकी मर्जी है, लेकिन मैं उसको अपलोड कर दूंगा। मार्क डाउन यहाँ पे लिखेंगे ना तो यहाँ पे सबसे पहले आएगी mark down all in one, इसके अंदर सारा कुछ ही है, कीबोर्ड शॉर्टकट्स मार्क डाउन के, जैसे आप वर्ड पे काम करते हैं ना बोल्ड करने के लिए कंट्रोल बी दबा के, आप इसमें वैसे करेंगे। तो ये मार्क डाउन ऑल इन वन कर लें, फिर मार्क डाउन इनहांस्ड प्रीव्यू भी कर लें, उससे क्या होता है साइट पे आपका प्रीव्यू आने लग जाता है। कन्वर्ट मार्क डाउन टू पीडीएफ, जिनको मसला आ रहा था ना पीडीएफ कन्वर्ट करने का, here it is, ठीक है। मार्क डाउन लिंट भी कर लें। लिंट क्या होता है, ये आपको मैंने बड़ी स्टार्ट वाली वीडियोस में ये सारी चीज़ें बताई हैं कि लिंटिंग क्या होती है और इसको कैसे यूज़ करना है। नहीं समझ आती तो प्लीज़ गूगल इट। नेक्स्ट चलते हैं, next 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 next, IntelliCode. IntelliCode, ये इंटेलीकोड ये भी एक एक्सटेंशन, मेरे पास गिटहब कोपायलट है so I don't need to do this, लेकिन इंटेलीकोड क्या करता है आपको ये भी काइट की तरह कोड आगे बताता रहता है, ठीक है। गूगल को आप, गिटहब कोपायलट, गूगल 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 लगा रहता हूँ, गिटहब कोपायलट, ठीक है, उसकी तरह इंटेलीकोड भी काम करता है। फिर ऑब्वियसली जिनके पास स्टूडेंट पैक है गिटहब कोपायलट का, वो वो वाली यूज कर लें, ये वाली गिटहब कोपायलट, ठीक है। इसे आप यहाँ से इंस्टॉल करें, और जिन लोगों की नहीं चल रही स्टूडेंट पैक होने के बावजूद भी, वो सबसे पहले गूगल पे जाके गिटहब पे साइन इन करें and then click on this button, तो वो ऑटोमेटिकली आपके साथ अटैच हो जाएगी। इस पे क्लिक करके ओके दबा दें, बस दैट्स इट, गिटहब कोपायलट भी आपकी इंस्टॉल हो गई, ठीक है। ये वो एक्सटेंशन है जो आपको पता होनी चाहिए। फिर अगली चीज आती है, काफी लोगों का गिटहब नहीं चल रहा होता, ठीक है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे लिखना है गिटहब। लिखने के बाद गिटहब ये वाली जो पहली है ना पुल रिक्वेस्ट एंड इश्यूज, इसको इंस्टॉल कर लें, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका गिटहब का यहाँ पे ऐसे शो होने लग जाएगा, इसमें साइन इन करें, रेपोजिटरी इस तरीके से आने लग जाएंगी, जो जो आपकी रेपोजिटरीज हैं वहां पे पड़ी हुई, ठीक हो गया, सिंपल। जो आपकी गिटहब है उसको इसके साथ सिंक कैसे करना है, ऐसे करना है। फिर VS Code के अंदर ना सभी के सभी लोग, अगली चीज, अगर मैं स्पीड से जा रहा हूँ तो बाहर जाके दोबारा से देख लीजिएगा वीडियोस। यहाँ पे अपने सिंक करने के लिए ना आप बेसिकली गिटहब के साथ साइन इन कर लें, तो जो एक VS Code में आपने जो एक्सटेंशंस और जो कुछ किया है, जो जो फाइल्स वहां पे ओपन की है, जो कुछ भी है, वो जिस जिस सिस्टम पे आप जाते रहेंगे वहां वहां पे आपका डेटा सेव होता रहेगा। जो एक्सटेंशंस एक दफा कर लिए वो वहीं पे रहेंगे। डन हो गया जी।
अब काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन आता है कि कोंडा एनवायरनमेंट के अंदर स्ट्रीमलिट चलाई है वो नहीं चली, उसका आंसर ले लें। ये आजकल आज जो मैं बातें कर रहा हूँ आपको शॉर्टकट्स बता रहा हूँ। ये यहाँ पे ना, ये इस जगह पे पाइथन का इंटरप्रेटर आ रहा होता है, यहाँ से अपना स्ट्रीमलिट वाला आपने सेलेक्ट कर लेना अगर आपके पास स्ट्रीमलिट का एनवायरनमेंट है, फिर ये चलानी है पाइथन की फाइल यहाँ पे, ठीक है। ऐसे नहीं होता तो कमांड प्रॉम्प्ट में चले जाएं, वहां से जाके आप चला सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जाता हूँ, जिस जगह पे मेरी वो फाइल पड़ी हुई है ना, उसको एनवायरनमेंट स्ट्रीमलिट का यहाँ पे एक्टिवेट कर लेना, कोंडा स्ट्रीमलिट वो एक्टिवेट करने के बाद फिर उस एनवायरनमेंट से रन करनी है। तो जिनकी स्ट्रीमलिट नहीं चल रही थी उनका भी मसला हल हो गया। नेक्स्ट, अगली क्या चीज़ थी, अब जो लोग थोड़े से एडवांस लेवल पे काम कर रहे हैं, जिन्होंने गूगल क्लाउड कंप्यूटिंग और इधर उधर की चीज़ें देखी, उनके लिए एक अच्छी चीज़ रिमोट सर्वर करके एक चीज़ होती है यहाँ पे, रिमोट कंटेनर्स, रिमोट SSH। जो लोग यूनिवर्सिटी की तरफ से HPC क्लस्टर सिस्टम यूज कर रहे हैं, they can install this one, और आप अपने यूनिवर्सिटी के सुपर कंप्यूटर या हाई परफॉर्मेंस क्लस्टर कंप्यूटिंग सिस्टम को यहाँ पे अटैच करके, या आपके पास क्लाउड कंप्यूटिंग है, उसके गूगल क्लाउड की वर्चुअल मशीन है या कोई भी, उसको अटैच करके कोड आप इसी VS Code पे लिखेंगे, लेकिन काम आपका क्लाउड कंप्यूटिंग पे हो रहा होगा। वो क्या चीज़ है इसके बारे में हम लेटर ऑन भी देखेंगे। एजूर की मशीन लर्निंग की एक्सटेंशन ये है। तो इस तरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो मतलब बताने बैठूं तो कम पड़ जाएंगी, लेकिन मेरे ख्याल से अभी लिए इतना काफ़ी है। ठीक हो गया।